नमस्कार मैं डॉक्टर श्रद्धा वसिष्ट आपका सबके शिक्षा में बेहत स्वागत करती हूँ आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बेहत मेहतपून जानकारी जो की संबंदित है स्कूल ओफ एक्सिलेंस के रिजल्ट से जैसा कि हम सब जानते हैं क्लास 9 और क्लास 11 के फॉर्म स्कूल ओफ एक्सिलेंस के लिए भरे गए थे और उसका रिजल्ट कब आ रहा है इससे संबंदित मुझे बहुत सारे कॉमेंट के माधिम से सवाल पूछे जा रहे है और आपके सबी सवालों का जवाब मैं आज की वीडियो के माधिम से आपके लेकर आई हूँ इसलिए इस वीडियो को आखरी तक जरूर देखिएगा यदि आपको इस वीडियो अच्छे लगे तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और शिक्षय सम्मंदित सही जानकारी और दाकिला सम्मंदित लेटस इंफोमेशन पाने के लिए सबके शिक्षय को सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो मैं आप सभी को बताना चाहूंगी कि क्लास 9 और क्लास 11 का स्कूल अफ एक्सिलेंस का रिजल्ट आज निकल गया है 26 September 2020 at 3 p.m. आज स्कूल की लिस निकल नी थी वेटिंग लिस में कौन से कंडिडेटस है उनकी लिस निकल नी थी यह मैंने अभी आपो दिखाया है क्लास 9 का और क्लास 11 के लिए भी सेम ही डेट लिखी है देखिए 26 9 2020 साटड़े दुपहर को 3 बज़ रिजल्ट निकल आज न आज से वाल भी है क्योंकि बहुत से लोग मुसे पूछ रहे है कि मैं जैसे डेली गर्मनेट स्कूल का रिजल्ट अराम से एडुडेल की वेबसाइट पर जाकर देखा जा गया है तो हम क्यो हमारा रिजल्ट हम साइट पर देख नहीं पा रहे है हमें डिर्यक्ट रड़ अ कि वेबसाइट पर कहीं भी अपना रिजल्ट नहीं दिख रहा है तो इसके जवाब में मैं आपको बताना चाहूंगी कि स्कूल अप एक्सिलेंस का रिजल्ट डेख सकते हैं जिसका नाम अपने पॉर्म में भरा था उसमें जाकर आपको और देखना होगा जी हां जो आपक कि वेबसाइट पर किसी लिंक पर क्लिक कर कर रिजल्ट नहीं देख पाएंगे आज रिजल्ट हो गया है और जिन लोगों का सेलेक्शन हो गया उन सभी को बहुत-बहुत-बहुत कुंग्राचुलेशन और जिनका नाम वेटिंग लिस्में में में कहना चाहूंगी कि आप दाखिला मिलेगा कि नहीं मिलेगा और जिनका नहीं हुआ है कोई बात नी उपर वाले शायद आपके लिए कुछ और बहतर सोच कर रखा है इसलिए आप चिंत ना हो परेशान ना हो हमेशा कुछ बहतर होना होता है तभी ऐसा होता है कि एक दरवाजा बंध होता है तभी द जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि दाकला सम्बंदित सही जानकारी और शिक्षा सम्बंदित बिल्कुर लेटस इंफॉमेशन एक जिसे कहते हैं अथेंटिक इंफॉमेशन सबके शिक्षा के माध्यम से मैं आपके लाती रही हूँ अब मुझे दॉक्टर श्रंदावसिश क पजाज़त दीजे नमस्कार